नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद रविंदर, एक कदम शिक्षा की ओर में। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है, हम अपने यूट्यूब चैनल पर GENERAL KNOWLEDGE की daily test सीरीज रोजाना करते हैं, जो कि DSSSB, SSC, दिल्ली पुलिस और आपका KVS, NVS, T T G T, P G T, P R T या फिर जो भी अन्य एग्ज़ाम जहाँ पर GENERAL KNOWLEDGE आपकी पूछी जाती है, तो उससे संबंधित जो भी प्रश्न अभी तक एग्ज़ाम में आ चुके हैं और आने वाले एग्ज़ामों के लिए महत्वपूर्ण है, हम उन्हीं पर चर्चा करते हैं। तो देखिए, देर न करते हुए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर कोई भी विद्यार्थी न्यू है, न्यू स्टूडेंट हैं, तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो देखिए, देरी न करते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारा जो पहला प्रश्न है स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये है आपका tropic of cancer. Tropic of cancer निम्न में से क्या है? तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो इनमें से क्या है? तो देखिए, नंबर एक आपका एक प्रकार का रक्त संबंधी बीमारी है, या फिर कैंसर की रोकथाम का एक वैज्ञानिक उपकरण है, या फिर आपका साढ़े तेईस डिग्री उत्तर अक्षांश रेखा है, या साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा है। तो देखिए, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो एक साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है। थोड़ी हम अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाओं के बारे में भी हल्की सी चर्चा कर लेते हैं। देखिए देखिए पृथ्वी पर कुछ काल्पनिक रेखाओं को माना गया है। तो जैसे कि देखो, आपको दो चीज़ दिखाई दे रही होंगी, एक आपको अक्षांश रेखा का चित्र दिखा दिखाई दे रहा होगा और एक देशांतर रेखा का। देखिए, अक्षांश रेखा जो होती है उस प्रकार की रेखा होती है, जितनी पृथ्वी पर ऐसी रेखाएं हैं पड़ी हुई, इन सबको अक्षांश रेखा कहते हैं, और जो इस तरीके से रेखाएं हैं उनको कहते हैं देशांतर रेखाएं, ठीक है ना। तो ये हमारी अक्षांश और देशांतर रेखाएं हैं और इसके बारे में अभी आगे भी प्रश्न आएंगे, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे। तो फिलहाल आपको मुझे दिखाना था अक्षांश रेखाएं कौन सी होती है और देशांतर रेखाएं कौन सी होती है, ठीक है ना। और चलते हैं हम आगे। मैंने आपको अक्षांश और देशांतर रेखाएं दिखा दी हैं। देखिए, अक्षांश रेखाओं में कुछ और महत्वपूर्ण जो रेखाएं होती हैं उन रेखाओं पर चर्चा करते हैं। देखिए, पृथ्वी को दो भागों में बांटने वाली जो रेखा होती है उसको भूमध्य रेखा कहते हैं। ये जीरो डिग्री पर होती है, सबसे पृथ्वी के बीच में होती है, जो कि पृथ्वी को दो भाग में बांटती है। जो ऊपर वाला भाग होता है उसको उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, उसको उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, और नीचे वाले को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं, ठीक है ना। और नीचे वाले भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। फिर उसके बाद जो आपका, हम थोड़ा और ऊपर चलेंगे तो देखिए एक रेखा और आती है आपकी, जिसे कैंसर रेखा, कर्क रेखा कहते हैं, जो हमारे अभी प्रश्न में पूछी गई थी, जो कि साढ़े तेईस डिग्री पर है। वहाँ पर लिखा हुआ था उत्तरी। देखिए ये ये पूरा जो हिस्सा हो गया, ये बीच का हिस्सा हो गया, नीचे वाला हिस्सा हो गया दक्षिण, ऊपर वाला हो गया आपका उत्तर का हिस्सा। अगर हम अपने डायग्राम पे दोबारा आते हैं, देखिए प्रश्न क्या था वो हमारा, देखिए ये हमारा उत्तर में पड़ रहा है ना, तो देखिए जो पेपर में है, जो एग्जाम में प्रश्न ऐसे घुमा घुमा के पूछते हैं वो, देखिए यहाँ लिखा हुआ है साढ़े तेईस उत्तरी अक्षांश। देखिए जो मैंने रेखा आपको कैंसर रेखा, जो मकर रेखा, सॉरी कैंसर रेखा मैंने आपको दिखाई, कर्क रेखा जिसे बोला जाता है Hindi के अंदर, तो देखिए वो कहाँ थी, हमारी उत्तरी अक्षांश में थी, ठीक है ना, कहाँ थी, उत्तरी अक्षांश में, इसलिए उसको कर्क रेखा कहा जाता है। इस प्रश्न को पहले भी कई बार पेपरों में अलग अलग तरीके से पूछा जा चुका है। इस देखिए मैं बताता हूँ आपको, पहले इस पर हम चर्चा करते हैं अच्छे से। देखिए जो उत्तरी गोलार्ध में जो रेखा होती है साढ़े तेईस डिग्री पर, उसको कर्क रेखा कहते हैं, और जो दक्षिणी गोलार्ध में होती है साढ़े तेईस डिग्री पर नीचे की तरफ, दोनों तरफ सेम सेम बढ़ता रहता है नब्बे डिग्री तक, तो देखिए इसको मकर रेखा कहते हैं। और फिर हम उत्तरी गोलार्ध में आएंगे ऊपर की तरफ, ऊपर वाले हिस्से में, फिर साढ़े छियासठ डिग्री पर आपकी आर्कटिक रेखा आती है, और इसी तरीके से दक्षिणी वाले में भी एक आर्कटिक रेखा होती है जो कि साढ़े छियासी डिग्री पर होती, साढ़े छियासठ डिग्री पर होती है। बस फ़र्क इतना होता है, एक वो दक्षिणी गोलार्ध में है कुछ और कुछ उत्तरी गोलार्ध में। उसके बाद जो आते हैं यहाँ पे दक्षिणी ध्रुव और ये आपका उत्तरी ध्रुव, जहाँ पर छः महीने दिन और छः महीने रात रहती है हमेशा। तो ये आपका यहाँ था। अब देखिए, अब मैं बताता हूँ आपको पेपर में एग्जाम के अंदर प्रश्न किस तरीके से पूछे गए। देखो पहला क्वेश्चन बनता है कर्क रेखा का आपका कि भारत के बीचों बीच से जाने वाली रेखा कौन सी है, कर्क रेखा है। जो भारत की भारत की जो स्थिति है वो हमारी यहाँ पे है। कभी कभी भारत की स्थिति पूछ लेता है, भारत कहाँ पर स्थित है, उत्तर पश्चिम में स्थित है भारत, ठीक है ना हमारे। तो ये पूरब है, ये पश्चिम है, तो भारत हमारे उत्तर पश्चिम में स्थित है और उत्तरी गोलार्ध के अंदर है। तो क्वेश्चन देखिए इस तरीके से पूछ लेता है। और जब भी टीचर का एग्जाम हुआ था उसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था बहुत ही अलग तरीके से। उसमें ये पूछा गया था कि जो कर्क रेखा है मकर रेखा से किस दिशा में स्थित है, कर्क रेखा मकर रेखा से किस दिशा में स्थित है। ये कर्क रेखा ये रही हमारी, जो हमारी कर्क रेखा है, अभी देखते हैं। देखिए ये हमारी कर्क रेखा है और ये मकर रेखा से किस दिशा में है, ये मकर रेखा है, तो ये कर्क रेखा जो है मकर रेखा से उत्तरी दिशा में है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन पूछा गया था अभी बिल्कुल टीचर के एग्जाम में, अभी जो हाल ही में हुआ है, ठीक है ना। तो उसके अंदर ये प्रश्न पूछा गया था और शायद अड़सठ हज़ार ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में पूछा गया था, ठीक है। और अब की बार जो अभी हमने प्रश्न पूछा तो उसने कुछ अलग तरीके से पूछा था, ठीक है ना, कि कर्क रेखा किससे कहते हैं। कर्क रेखा और हम जो उत्तर की साढ़े तेईस डिग्री है उसी को हम कर्क रेखा कहते हैं, ठीक है ना, कैंसर रेखा। तो देखिए आगे चलते हैं हम, आगे नेक्स्ट प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए ये हमारा <clears throat> इसी से संबंधित है। तो देखिए धरातल पर एक एक अक्षांश, धरातल पर एक अक्षांश की दूरी निम्न में से किसके बराबर होती है? देखिए जो धरातल होता है उस पर एक अक्षांश की दूरी किस किसके बराबर होती है? पहले तो देखिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताता हूँ अक्षांश क्या होते हैं, ये क्या चीज़ कहना चाह रहा है यहाँ पे। देखिए हम अपने वापस डायग्राम में देखेंगे। देखिए ये सारी अक्षांश रेखाएँ हैं, ये सारी की सारी अक्षांश रेखाएँ हैं, ये सारी की सारी। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, जीरो डिग्री से चालू होती है, तो जीरो डिग्री, एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, पाँच डिग्री, तो इस तरीके से टोटल नब्बे डिग्री तक होती हैं। तो इनके भी पूछ रहा है कि बीच में जो एक डिग्री है वो कितने के बराबर होता है, तो 111 किलोमीटर के बराबर होता है बीच का एक डिग्री, ठीक है ना। अक्षांश रेखा पर जो होता है इनका जो कितने किलोमीटर की दूरी होती है, एक डिग्री में 111 किलोमीटर की दूरी होती है, ठीक है ना। तो ये समझ देखिए आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और हम आगे चलते हैं। 111 किलोमीटर होती है एक अक्षांश के बीच की दूरी जो होती है, एक डिग्री बराबर होता है 111 किलोमीटर। और नेक्स्ट हम क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। अभी हमने आपको बताया था बेसिस का, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, वक्र रेखा। तो देखिए भूमध्य रेखा है जो कि पृथ्वी को दो भागों में बांटती है, और जो कर्क रेखा है वो भारत को दो भागों में बांटती है, ठीक है ना। इसका ध्यान रखेंगे, जो कर्क रेखा है वो भारत को दो भागों में बांटती है, ठीक है ना, जो कि उत्तरी गोलार्ध में पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा जो है, एक देशांतर में दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है। देखिए एक देशांतर में दूसरे देशांतर के बीच कितना समय होता है, देखिए इस तरीके से पूछ रहा है, ये इस प्रकार से जो रेखाएँ होती हैं, तो जो इनके बीच में जो देशांतर है, ये देशांतर इनके बीच में कितना समय होता है, तो ये चार मिनट का समय होता है इनके बीच में, ठीक है ना। जैसे यहाँ से सूरज है, सूरज की किरणें पहले इस रेखा पर आएंगी, इस रेखा पर सूर्य की किरणें आ गई, ठीक है ना। एक मिनट में आपको और अच्छे से बताता हूँ इसको। सूर्य की किरणें समझ लीजिए इस रेखा पर है, फिर अब सूर्य की किरणें इस वाली रेखा पर आएंगी तो कितना समय लेती हैं, चार मिनट का समय लेती है। तो इसने ये प्रश्न पूछा हमसे, ठीक है। तो इसने हमसे ये प्रश्न पूछा है कि एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है, तो देखिए चार मिनट का समय अंतराल होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं आगे, देखिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी होती है। कुल अक्षांशों की कितनी संख्या होती है, देखिए इसको समझेंगे, कुल अक्षांशों की कितनी संख्या होती है। देखिए पृथ्वी है, अब पृथ्वी में देखिए क्या है आपका, ये पृथ्वी है और यहाँ पर क्या होता है, आपकी इस प्रकार से अक्षांश रेखा है, ठीक है ना, इस प्रकार से आपकी अक्षांश रेखा है। तो देखिए बीच नीचे वाली होती है जीरो डिग्री की और ऊपर जो होती है फिर यहाँ से एक, एक से स्टार्ट होती है और नब्बे तक जाती है। कहाँ तक? नब्बे तक। तो ऐसे करके एक से स्टार्ट होती है और यहाँ नब्बे तक जाती है। तो देखिए कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? छियासठ, नब्बे, यहाँ पे एक सौ इक्यासी है, ये गलत हो गया है, ये तीन सौ साठ। तो देखिए अक्षांशों की जो टोटल जो संख्या है वो कितनी है? एक सौ इक्यासी है, क्योंकि देखिए मैंने आपको अभी बताया जीरो डिग्री बीच में होता है, फिर ऊपर की तरफ उत्तर उत्तरी गोलार्ध में नब्बे नब्बे रेखाएँ होती हैं एक एक डिग्री पर, और इसी प्रकार से हम जब नीचे आते हैं तो एक एक डिग्री पर नब्बे इधर होती हैं। तो टोटल जो हो गया एक सौ इक्यासी रेखाएँ हो गई, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी और एक जीरो डिग्री वाली ये हो गई टोटल आपकी एक सौ इक्यासी रेखा है। तो अक्षांश रेखाओं की संख्या टोटल कितनी है? एक सौ अस्सी है, ठीक है ना। और देखिए इसी प्रकार से जो देशांतर हमारी रेखाएँ हैं, जो हमारी देशांतर रेखाएँ हैं, ठीक है, जो हमारी ये वाली देशांतर जो रेखा है ये वाली, तो देखिए इनकी जो संख्या होती है वो ये जीरो से चालू होती हैं और इनकी जो टोटल संख्या एक सौ अस्सी है। जो इनकी जो संख्या है तो इनकी जो संख्या है टोटल एक सौ अस्सी है, जीरो से ये स्टार्ट होती हैं, ठीक है ना, देशांतर रेखाएँ। और मतलब कि एक तरफ एक सौ अस्सी हैं और दोनों तरफ लगाए तो ये तीन सौ साठ हैं, ठीक है ना। तो ये टोटल कितनी है? एक सौ अस्सी तक है और तीन सौ साठ टोटल है, ठीक है ना। टोटल कितनी रेखाएँ देशांतर रेखा टोटल तीन सौ साठ है। और ये हमने आपको बता दिया अक्षांश रेखाएँ कितनी है। और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और, तो देखिए जो हमारा प्रश्न है आगे हम जानेंगे अपने प्रश्नों के बारे में। देखिए अब प्रश्न क्या है हमारा नेक्स्ट, तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, अंतर्राष्ट्रीय जो तिथि रेखा है वो कौन सी है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसको कहा जाता है? देखिए जीरो डिग्री अक्षांश, दो जीरो डिग्री देशांतर या साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश या एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा, मैं आप तो देखिए इसके आंसर हम लगा भी सकते हैं इस प्रकार से। देखिए ये अक्षांश तो होगा ही नहीं, क्योंकि जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है वो होती है देशांतर रेखा पर, तो अक्षांश वाले इसके ऑप्शन कैंसिल है। तो जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो होती है वो होती है आपकी देशांतर रेखा, ठीक है ना। देशांतर रेखा होती है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो होती है वो एक देशांतर रेखा होती है, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन।